नमस्कार। सर्फ, साबुन और chemical से हमने कपड़े तो बहुत बार धोए होंगे, लेकिन क्या हो जब कभी आप ऐसी जगह पे फंस जाएं या ऐसी जगह पे हों जहां पे डिटर्जेंट या सर्फ साबुन न मिले और कपड़ा धोना ज़रूरी हो तो क्या कर सकते हैं। तो यह वीडियो इसी टॉपिक पे है और वह सामान लगभग हर जगह आसानी से मिल ही जाता है। तो आइए, यह एक एक्सपेरिमेंटल वीडियो है, उसको देखते हैं और समझते हैं क्या इससे कपड़े धोना प्रभावी है या नहीं है। तो बने रहिए इस वीडियो पे, प्रयोग करके देखते हैं यह कितना कारगर है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये एक वाइट शर्ट है, कॉलर पे भी कुछ गंदगी है। ये शर्ट का टैग है ब्रांड का। कफ पे देखिए कुछ दाग धब्बे हैं यहाँ पे, दाग नहीं मैल है, जो नॉर्मली वाइट कपड़े पहनने से हो जाते हैं। हम पानी लेंगे, उतना ही पानी लेंगे जितने में ये शर्ट अच्छी तरीके से डूब जाए। और ये देखिए colgate पाउडर दंत मंजन है,
हाँ, ये कर लो पहले।
नया पैक है, इसको खोलेंगे और अंदाजे से अपनी इच्छा अनुसार, चूँकि ये experiment है तो इसलिए मैं थोड़ा सा ले रहा हूँ कि देखें ये साफ़ करता है कि नहीं करता है। चूँकि colgate पाउडर से दांत साफ़ हो सकते हैं, पत्थर साफ़ हो सकता है, तो कपड़ा भी साफ़ होना चाहिए। वाह, झाग तो बन रहा है डिटर्जेंट की तरह। That means कि इसमें भी S L E S sodium lauryl ethyl sulphate मिला होता है, जिससे झाग बनता है। आधे घंटे के लिए हमने रखा था। थोड़ा सा ब्रश भी लगाएंगे, जैसे हम डिटर्जेंट से साफ करते हैं तो ब्रश लगाते हैं। कफ एंड कॉलर पे हमने लगाया है, ज़्यादा मेहनत नहीं करेंगे बस। और थोड़ा सा बाल्टी में ही इसको इधर उधर करके और इसको खंगालने की कोशिश करेंगे। साफ तो लग रहा है। साफ पानी लेंगे, थोड़ा सा पानी आधे बाल्टी के आसपास है, इसको खंगालेंगे। लेकिन यहाँ पे मज़े की बात यह है, सर्फ की तरह इसमें झाग नहीं निकलेगा। मेरे ख्याल से लग रहा है एक बार ही खंगाल देंगे तो काम बन जाएगा, यानी कि पानी की बचत हो सकती है। अब सूखने के लिए धूप में डालेंगे और सुखाने से पहले देख लेते हैं कैसा दिख रहा है। ये सूख गया है कपड़ा।
और सफाई तो ठीक लग रही है। That means कि यह इस प्रयोग से ये पता चल रहा है कि मजबूरी में आप colgate पाउडर या tooth powder जो भी हो उससे कपड़े हम साफ़ कर सकते हैं और मजबूरी में भी उसका लाभ उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, महंगा है लेकिन काम का है। फ्रेंड्स, आपने देखा रिजल्ट संतोषजनक है। ऐसी परिस्थिति में जब आपके पास सर्फ साबुन या डिटर्जेंट न हो तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं।
सही पकड़े हैं।
जो पेस्ट रूप में है उसको भी आप प्रयोग कर सकते हैं और थोड़ा सा महंगा तो रहेगा लेकिन नहीं है तो काम तो इससे चलाया जा सकता है एक बार के लिए।
बात तो सही है। <laughs>
इस वीडियो में जिस प्रोडक्ट के बारे में मैंने बताया उस प्रोडक्ट के बारे में कुछ निगेटिव या कुछ बुरा भला कहने का मेरा विचार नहीं था। यह बस एक मनोरंजन था और इन्फॉर्मेशन देने के बारे में था। तो बने रहिए इस चैनल पे और कंटेंट अच्छा लगा हो तो लाइक बटन जरूर दबाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।